हेलो दोस्तों, आज अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस के इतिहास तथा महत्व के बारे में जानेंगे। अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस हर साल 12 मई को अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह हर साल Florence nightingale के जन्मदिन की वर्षगांठ के तौर पर मनाया जाता है। आज दुनिया भर के ज़्यादातर देश कोरोना वायरस महामारी से जूझ रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस इस भयंकर महामारी के बीच में खास महत्व रखता है। अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस समाज में नर्सों के योगदान का जश्न मनाता है। नर्सों के साहस और सराहनीय कार्यों को देखते हुए विश्व भर में 12 मई को इंटरनेशनल नर्स डे मनाया जाता है। इस महामारी के दौरान नर्स अपनी जान की परवाह किए बिना तन मन से सेवा करके जान बचा रही हैं। Florence nightingale को विश्व की पहली नर्स कहा जाता है। उन्होंने क्रीमियन युद्ध के दौरान लालटेन लेकर घायल ब्रिटिश सैनिकों की देखभाल की थी। इस वजह से उन्हें लेडी विद the lamp भी कहा गया है। नर्स अपनी परवाह किए बिना मरीज़ की तन मन से सेवा करती है, जान बचाती है। अपने घर और परिवार से दूर रहकर मरीजों की सेवा, नर्सों के साहस और सराहनीय कार्य के लिए यह दिवस मनाया जाता है। नर्सों के काम को समझना, समाज में अधिक लोगों को इस पेशे के लिए प्रोत्साहित करना और सम्मान देना इस दिन का मुख्य उद्देश्य है। नर्स अस्पतालों और क्लिनिकों की रीढ़ की हड्डी मानी जाती है और वो अपनी जान को जोखिम में डालकर मरीजों की देखभाल करती हैं। इस महामारी से लड़ने में नर्स सबसे आगे हैं। डॉक्टरों और अन्य स्वास्थ्य कर्मियों की तरह नर्स लगातार बिना ब्रेक के नर्स लगातार बिना ब्रेक के मरीजों की देखभाल कर रही हैं। अमेरिका के स्वास्थ्य, शिक्षा और कल्याण विभाग की एक आधिकारिक डोरोथी सुंदरलैंड ने पहली बार नर्स दिवस मनाने का प्रस्ताव उन्नीस सौ तिरपन में रखा था। पहली बार इसे साल 1965 में मनाया गया। जनवरी 1974 में 12 मई को अंतर्राष्ट्रीय दिवस के तौर पर मनाने की घोषणा की गई। इसी दिन 12 मई को आधुनिक नर्सिंग की संस्थापक Florence nightingale का जन्म हुआ था। उनके जन्मदिन को ही अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस के तौर पर मनाने का फैसला किया गया। साल 1965 में सभी साल 1965 से अभी तक यह दिन हर साल इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्सेस द्वारा अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये थी अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस के रूप में जानकारी।